एक दोस्त, एक बड़ा भाई, इंस्पिरेशन खो चुके हैं shehbaz badesha भी। shehbaz badesha sidharth shukla को अपना भाई मानते थे और शहनाज के साथ जो रिश्ता था sidharth shukla का, उसके नाते जो शहबाज के साथ रिश्ता बना वो भी बहुत ही गहरा था। सिद्धार्थ शहबाज को हमेशा इंस्पायर करते थे, उन्हें मोटिवेट करते थे और बहुत कुछ सिखाते थे। सिद्धार्थ के चले जाने के बाद शहबाज को भी इस बात का बहुत बड़ा झटका लगा। उनके फ्यूनरल पर उन्हें फूट फूट कर रोते हुए देखा गया और जब शहबाज किसी से भी इस बारे में बात कर रहे हैं तो उनका यही कहना है कि मुझे इस बात पर अभी भी यकीन नहीं है। अपनी बहन को वो संभालने की कोशिश कर रहे हैं, अपनी बहन के बिहाफ पर भी बात कर रहे हैं कि सिद्धार्थ अपने आखिरी समय में बिल्कुल फिट एंड फाइन थे, लास्ट नाइट तक उन्हें कुछ भी प्रॉब्लम नहीं थी, लेकिन अचानक ही सब कुछ हुआ और अचानक ही इस दुनिया को वो छोड़कर चले गए। उन्होंने किसी को जाते वक्त तकलीफ नहीं दी, लेकिन जाने के बाद इतनी तकलीफ मिल चुकी है हर किसी को कि इस तकलीफ से कोई बाहर नहीं निकल पाएगा। जो कि sidharth shukla को खोने का गम है उससे कभी कोई बाहर नहीं आ पाएगा।